तो इस रिटिंग शेक्शन राइकिंग शेक्शन लैंग्विस्टो फो जाए गालिए जब कुश्चन आते है तब हुन सबसे जब दर गलती है हमारी कहां से रिकल जोती रिटिंग सेक्शन में स्केच अकल में तुम इनमें 10-15 मांस गबा आतो तुम्हें पता भी नहीं जलता हां ठालो गाइस डिस इस गॉफ सिंग आप सब्सक्राइब है हमारी एक को अनिटेस्टिंग वीडियो में कि इतने दिनों बाद वीडियो आ रही है ठीक है दो हफते हो गए थे फिर मैंने साथ एक वीडियो डाल दी थी फिर यहां पर एक सबसे का ब्रेक आ चुक है ठीक है लेकिन अब हम वापास आ चुक है ठीक है तो कुछ कारणों के वजह सी हम नहीं वीडियो बना पाड़ा थी ठीक है जैसे कि तुम्हारे लगता वीडियो आ रही होंगी ठीक है तो आज हम बात करने बारे में स्ट्रेटिजी के बारे में ठीक है कि आखिर आज की डियो में हम क्या बात करेंगे ठीक है इंग्लीश में हम कैसे अपना 98% प्लस फोड रहे होंगे ठीक है अब इजी हो चुका है 298 परसेंट प्लस पॉड़ना ठीक है क्यों क्यों कि यह MCQ है ठीक है लेकिन मैंने तुमने मेरी वीडियो देखे होंगे तुम ही और फिर तुम कहोगे कि भी आप ही तो बता रहे थे है क्यों ज्यादा ठीक है ठीक है ठीक है अगरस में यहाँ में तो सही है लेकिन आपर कशक में देखे हो क्वेशन ठीक है तो इसलिए यह तिमारे लिए 50-50 की चैंसर यहां पर बनती है 50 परसन तूमारे लिए एजी भी होता है लेकिन अगर हम नॉर्मली बात करें है एग्जाम से तुम्य होता है कि मैंने पहले लिए कर लिया हुग यहां, पे तुम्हें हर एक चीज को करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, अगर एक चीना सही है तो भाई computer की language होती है वो zero या पन को ही input करता है बस और कोई वो language नहीं समझता ठीक है वही चीज तुम्हारे साथ यहां पर हो रही है ठीक है तो चलो class tent के बारे में बात करने वाले हैं ठीक है तो तुमने देखी होगी ठीक है मेरी surprise वाली वीडियो तो इसमें मैंने बहुत जह साई चीज़े तुम्हारे लिए launch कर दी है ठीक है अब तुमने पिसली वीडियो देखी होगे तो तुमको सारा मटे नमेल लोगा अभी नहीं देखी है तो आप तुमको इस वीडिम में बताने वालों कि क्या चीज़े होने वाली हैं तो क्लास टेंट इंग्लिस के बार में अगर हम बात करें ठीक है तो पहले तो मैं यह पता होने चाहिए कितने मॉक्स का पेपर होगा हमारा तुम्हें जैसे की पता है maximum marks किस दिन होगा 11 December को होगा 11 December 2021 ठीक है तो अगर हम देखें आज है हमारी 31 आज का लिन हमाट आते हैं वन से 30 तक देखते हैं तो नॉंबर 30 देखते हैं और वन टू और फिर वन टू टेंग्टें डिसमबर का तीन दिन तो उधर तुमारा वैसे तुमारे एक्जाम स्टार्ट हो जाएंगे 30 से ही ठीक है तो तो तुम्हें उसकी प्रिप्र जिन पहले उसके लिए करोगे तो तुम यहां पर मान के जो तुम्हें पास 20 से 25 देज हैं इंग्लिस को प्रिपेर करने के लिए लेकिन अगर एक्जाम के डेट तक देखे हम तो हमारे पास यहां पर 40 देज बच रहे हैं ठीक है लेकिन अगर हम ऐसे देखते हैं नॉर्मल जेतने एक्जाम होने माले में तो सब में हमारे पास 22-15 इन देज इप भची हुए ठीक है तो यहां पर देखो पहले तुम्हार पेपर होगा ठीक है उसको चार सक्शन किpoke CR need कि चेक कि पात इह ayvaam होता है ठीक है पहला तुम्हारा रीडिंग होता है दूसरा तुम्हारा राइटिंग होता है और तीसरा होता है तुम्हारा लिट्वेचर ठीक है तीसरा होगी लिट्रेचर और फूर्ट होगया लैंगवेज ठीक है फूर पार्ट होते हैं बेसिकली तुम्हारा रीडिंग र वाला हमारा हच चुकह लगा है यह वह थो हुगा का लिखना है तुम्हें यहां यह पहली लाइन है यहां पर क्या आएगी या तो यह दीसी लाइन है यहां पर क्या आएगी है ना यह इस तरीके से वह पूछ सकता है यहां पर कौन सी चीज आएगी ठीक है वह चीज समाझ यह रीडिंग सेक्षन कितने मांक्स का आगा है यह हमारा 10 मांक्स का रहा हूं तो यह मैं तुमको मिला की बता रहा हूं ठीक है इस है तुम यह समझ लो एसबसे पर फाइब मांक्स हें और इस यहीं थेकिff एन एसे समझ लो यह सबसे में चीज को आती है वहरे सबसे एक बड़ी गल्टी हो जाती है वो जो इस्वेंटेक करता है सबसे बड़ी तुमारी गल्टी यह वह लिए कि तुम इसके चक्कर में इन दोनों चीजों में तुम 20-10 Marks गवा आते हो इसके चक्कर में तुम इनमें 10-15 Marks गवा आतो तुम्हें पता भी नहीं जलता क्यों कि तुम्हें पता है इसको प्रिपेर करने में ज्यादा करते हैं यह तो रीडिंग राइटिंग सेक्शन है इसमें ज्यादा कुछ करना ही होगा इसको हम बाद में भी कर लेंगे ठीक है हम में फोकस है लिट्रेच्र दो में फोकस तो को को कि थेना है लिट्रेच MER सबने भी देना क्यूं है अब मैं तो को बताता हूँ खिंजर याद करना है यह सब चीज़े याद करनी है vet którą कि याद करनी होगी तो हम इसमें लगएगा तो हम किसके पीछे बागते हैं literature के पीछे बागते इसkte विषम्षा हो जाएगा लेकिन जब सबसे जब प्रैसेज में ऐसे ऐसे वर्ट साथ आते हैं कि हमें समझते हैं इसका अंसर होगा क्या ठीक है है राइटिंग में हमें format समझते हैं चलो format तो तुम्हें आ गया तो आ गया ठीक है लेंग्विज में ग्रामर मिस्टिक बहुत ज़्यादा हो रही है ठीक है लेकिन हम किसके बीचे बाग लेते सिर्फ लिट्रेटर के पीचे कि वह हमारा तो लिट्रेटर काई पेपर है लेंग्विज और रीडिंग राइटिंग यह आए गई है हम तो ऐसा सोच के चल देते है आँ आगे लिट्रेटर के प्रैक्टिस करनी है तेंक लेकिन साल में ये तीन चीजें करनी होंगी अगर यह थी तेंसे नहीं करो ग traumत घट सुलने की है तक थो टुक का मार कर śm duぇ लेकिन प्रक्टिस किया ही नहीं है हम इसके पीछे ही गलती हैं तो मैं प्रैक्टिस टीन गी यह करनी है और कोशिच को रेडिंग और लेंग्वेज पर इस पे ज्यादा फोकस डालो इस पर ज्यादा फोकस डालना क्योंकि डिनीशिटर में ऐसे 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 पैसे एसे वर्ड राज़े तो अगर रिफसेटर है तो अगर रिफसेटर के तौर पर मैं तुमको कहना हूंगा उस्वाल के करो ठीक है उस्वाल में बहुत जड़ा अच्छे-चे कोशन दे दीए होगी है तो यहां पर हमने िवाधे को कैसे कैसे पर कैसे तीक है अब लिट्रेटर ठीक है लेंगे तुमारा कुछ चैप्टर से ठीक है और बाकी तुमारा फॉनेट वह तो बहुत आए लेटरचर में अगर हम देखें कि लिट्रेचर में हमारा कितना आ रहा हैं पूरे के पूरे ठीज चैप्टर आ रहे हैं टटू फॉर फाइवाइवन ट्वैलेड ए ठीक पहला इंग्लिच में तुमारे कितने चैप्टर आ रहे हैं अगर हम बात करें नहीं की बात करें ट्मारे कितना अा रहे हैं और अगर थयोरी की बात करें मिंस्स ट्रू प्लीमेंटरी की बात करें Schr है कोब हैं थ्री चैप्टर से करते हो तो सिफ चार मार्स का एक चैप्टर से क्वेश्चन आना चाहिए इसके साब से से आना चैप्टर से नितिंटी मार्स का हएं इसमें से तो की मर्स्थ है से क्वेश्चन कि समझ सब्सकित है नियंग्री किश का कहा पर कहां क्या क्या करना है पूरे कि वफन तो ठीटी एक आ है पूरे तहीं चैप्टर आ रहे हैं English Literature में ठीक है 13 चैप्टर में इंग्लिस लिट्रेटर में आ रहे हैं जिसमें की छे लिट्रेटर से चार पोयम से और टीन सप्लिमेंटरी से अभी इसको प्रिपेर कैसे करना है कहां से करना है वो साइच चीज़ है तुमको बताता हूं ठीक है में चीज़ अगर हम ब बचे हैं 20 देज के साफ़ चलते हैं ठीक है वन टू ट्वेंटी नाउंबा देखेंगे उसके बाद हम चलो 27 देख लेते हैं एक हफता और बना देते हैं तुमारे लिए ठीक 27 अगर हम देख लेते हैं क्योंकि 27 इथा 27 नाउंबा तक तुब या 29 को तुम्हारा फेपर होग तक है पहला पेपर त Such लिए प्रिप्रे्शन करोगो एक धेन पहले करो को यूझ से पहले भी कट वगommes रहोगे तो यहां पर तुम देख सकते हो 27 मांद कि चलो जिए 25 एस मानन कि सब्स् exactly 100 को तो कुछ chapters हैं जो कि तुम्हें एक-दो दिन कर सकते हो ठीक है समाज़ लो अगर तुम्हें नहीं समझा रहा है दो दिन इनफ एंगलिश के लिए ठीक है एक चैप्टर एक दिन में हो जाता है लिकिन दो दिन ले लो तो मतब पर फ्लियर हो रहा हो गा बहुत ज्यादा तरीके से अच्छे तरीके से हो रहा हो ठीक है लेकिन अगर तुम यह सोचो पोयम छोटी-छोटी जो है उनमें अगर हम दो दिन लगा है तो वेस्टेज अप टाइम है इसमें दो दिन लगा होगे तो तुम्हारा हो गया कल दा ठीक है तो यह चीज़ें नहीं करना है तो मैं चैप्टर एक चैप्टर चैप्टर बन नहीं है एक चैप्टर प्लस zelfs टू पोयम ठीक है ओँड है है एक नवे लगे ईक इंगलिस का सटार कर दो और दो पर लो बस तुम यह भी कर सकते हो एक дов और एक पूयम करो कोई दिक्त नहीं है ठीक है है एक पोयम करो थेक साथ में तुम्हें फिर अगली ने सेकंड में क्या करना है लडियोजर बढ़नी है second poem ठीक है एक poem प्लस grammar grammar प्लस writing ठीक है grammar plus writing एक दिन तुम्हें क्या करना है English का एक chapter plus plus एक poem या एक या दो poem दूसरे दिन में क्या करना है एक poem plus grammar plus writing बात करना है ठीक है फिर यही चीज़ तुमको फॉलो करने है अज दिन फिर इंग्लिश देटर फिर उसके पार grammar फिर रिट्रेचर फिर grammar ऐसे तुम्हें चाहिए तुम्हें पता है यहां पर forgetting कर्व को ब्रेक कर रहें ठीक है forgetting कर्व को हम ब्रेक कर रहें कि अगर हम जो पढ़ रहे थे उसको बोल जाते फुल पढ़ते फिर बोल जाते फिर फिर बोल जाते तो इसको हम ब्रेक करेंगे हम यहां पर क्या कर रहे हूंग हमारा graph ऐसे जा रहोगा ना कि ऐसे ठीक है तो य यहाँ पर NCRT के हर एक चैप्टर पर पढ़ने जो ठीक है वो तो तुम्हें ठोड़ो रेडिंग करने ही लेकिन में में चीज़े अगर हम एक्जाम से पहले की परस्पेक्टिफ से देखे तो हमें क्या-क्या चीज़े करने चाहिए में चीज़े जो है वो हम कहां से पाएंग पर तिसी चीज़ आती है NCRT जो की Heart and Soul है तुम्हारी और चौती चीज़ आती है एंसी क्यूज ठीक है और पांचवी चीज़ आती है राइटिंग में पार्ट और च्छेटी चीज आती है रीडिंग पार्ट ठीक है अब तुम हर एक चीज़ को तुम जा होगे गूगल पर अगर यह सारी चीज तुमको अगर एक जगह में जा तो अगर यह सारी चीज तुमको एक जगे मिल जा तो तुम्हाते लिए कैसे रहेगा बेस रहेगा ना तो वही चीज तुम्हारे लिए इंट्रिडूस किया हूँ अंगिलिस की M.E.Q. बुक अब तुम कोगे बईया M.E.Q. आपने कही M.E.Q. को गलत तो नहीं लिए नहीं गलत नहीं लिखा है Most Expected Questions Most Expected Questions नहीं लाके दख दिया हूँ Book Clit की जो PDF है वो तुमको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल लई होगी जाके महाँ पर भी उसमें तो लंबे लंबे कोशन होगे नहीं लेकिन तुम्हें याद उसमें वहाँ पर प्रिया कि इसको M.C.Q. format में convert करके तुमको दिया जा रहा है वहाँ ठीक है प्लस तुम्हें वहाँ पर सीबसी का question paper मिलेगा मिलेंगे प्लस sample question जो की मेरे पास है ठीक है जो की मेरे पास previous रखे और उसे प्रिवेस से रखे जो भी है ठीक है यह सारी चीज़ें तुमको महाँ पर मिल लाई होगी और यह चीज मिल लाई होगी फिर तीसरी चीज़ वहाँ तुम्हारे one page notes ठीक है Link पर ख्लिक करो PDF download करो तुम्हारे सामने सारी चीज़ें होंगी पीवाइश की होगा सबकुछ होगा तुमको सिर्फ इंटीन गुक लेट्स में ठीक है तो तुम्हें करना चाहिए अब इसको पाने के लिए कुछ नहीं करना अपने चाइब को सब्सक्राइब करना है एडिक को लाइक को तसर ने मिल जाएगी यहां भाई तुम लोगों के पास यह चीज़े चली गई ठीक बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए ऐसे तुम लोग प्यार बना से रहो बहुत ही जल्द हम 1K के पास आरे वाले हैं ठीक है तो जल्दी से जल्दी सेर करो और सब्सक्राइब कर इस पीडियाव को और इन फीजते को पाने के लिए एक और चीज़ चीज़ नहीं पताता हूं तेले ग्रम एडिकेट इसकार जो पर तुम्हारा वीडियो और अनॉंस्मेंट आती हैं डिसक्रिशन में तुम आपस में किसी से भी कुछ भी डिसक्रिश कर सकते हूं इतना भी तुम्हारा कॉंटेंट रहता है इसक्रिशन पर पर हो गए इंपॉर्टन पर चीज़े हैं थीक है वह सब च साई चीज़े पाऊ और मज़े हो ठीक है तो और नाइटी प्रस प्लस फोड़ना है और जो भी फोड़ लेगा कमेंट करके ज़रूर आना कि यहां बाईया मैंने फोल लिए और यह कमेंट में जरूरू बताने यह चीज़े तुमको कितना जादा है फुल दी तुमको सब्सक्राइब करें और बेले करना ना मुला जय है जय वारत बाई